हाई फ्रेंज वेल्कम बाक बिग बॉस 16 में अब होने वाली है फैमान खान के एंट्री और ये एंट्री करवाई है किसी और ने नहीं खुछ सुंबुल और फैमान के फैन्स ने ये तो हम सबी जानते हैं कि कलर्स टीवी के इमली में ये दोनों साथ साथ नजर आये थे और द है इस सीजन का पहला वाइड कार के आने का बहुत दिनों से इमली यानि सुंबुल के फैन्स सुंबुल को बिग बॉस में देखकर बहुत परेशान थे हर कोई आता सुंबुल को बुली करता और ये उनके फैन्स को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा घर का हर एक सदस्य सुंबुल को टार्गेट कर रहा था ये सब देखकर सुमान यानि सुंबुल और फैमान के फैन्स ये जाते थे कि सुंबुल के सपोर्ट में फैमान को घर के अंदर भीजा जाए और इस बात को शायद शो के मेकर्स को सुनना ही पड़ा तब ही तो देख प्रोमो की अगर बात करें तो प्रोमो में ऐसा दिखाया है कि बिग बॉस सबसे पहले एक वाइल कार्ड एंट्री को अनाउंस करते हैं जिसके बाद फैमान एंट्री येते हैं जिसके बाद सुम्बुल बेहत खुश हो जाती हैं और उनको जाकर हग कर लेती हैं। फैमान की शो में एंट्री से सुम्बुल तो खुश है ही लेकिन उनके फैंस उनसे कहीं जादा खुश हैं। तबी तो देखिए बीती रात उन्होंने ट्विटर पे इसको ट्रेंड बना लिया। हैश्टाग सुम्बुल ताकिर खान, हैश्टाग फैमान खान और हैश्टाग सुमान सबसे ज़ादा यही ट्रेंड हुआ हिट विटर पे। वाकई फैमान की एंट्री ने फैंस को पागल तो कर दिया है। फैमान की आने से सुम्बुल का बिग बॉस में गेम तो पक्का स्ट्रॉंग हो जाएगा क्यूंकि अब कोई भी असानी से सुम्बुल पर उंगली नहीं उठा पाएगा। जहां एक तरफ सुम्बुल की खुशी का ठिकाना नहीं है तो वहीं दूसरी ओर बिग बॉस की घर में अब टीना दत्ता की टेंशन बढ़ जाएगी। बाद बाद पर टीना सुम्बुल को शो में टार्गेट करती हुई नजर आती है। ये काम अब उनके लिए आसान नहीं होगा क्योंकि सुम्बुल को प्रोटेक्ट करने उसका सूपरमान आ चुका है। अब देखना होगा ये कि बिग बॉस का ये गेम किस तरह से टर्न लेगा। कहीं ये टीना शालिन वसिस फैमान सुम्बुल तो नहीं हो जाएगा। Stay tuned to our channel for all latest updates on this.